यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने पहले ही बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो 8 मार्च है दोस्तों, उसके अवसर पर हरियाणा के अंदर एक नया पुरस्कार, नया प्राइज शुरू किया गया है, सुषमा स्वराज पुरस्कार। तो जींद की मंजू को मिला प्रदेश का पहला सुषमा स्वराज पुरस्कार। राष्ट्रीय युवा पुरस्कार से हैं सम्मानित, 18 बार कर चुकी हैं रक्तदान, 400 से अधिक महिलाओं को बना चुकी हैं स्वावलंबी। तो 18 बार ये रक्तदान कर चुकी हैं, 400 से अधिक महिलाओं को जो ना इसने इन्होंने स्वावलंबी बनाया है। उसके बाद हॉकी कोच प्रीतम सिवाच को BBC life time achievement award. भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान प्रशिक्षक एवं द्रोणाचार्य अवार्डी प्रीतम सिवाच को BBC sports women of the year life time achievement award से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह अवार्ड हॉकी इंडिया के अध्यक्ष एवं पूर्व खिलाड़ी दिलीप सिंह टिर्की ने प्रदान किया। अब हरियाणा का जो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट दोस्तों ये बनता है करंट के लिहाज से, सुषमा स्वराज अवार्ड पहली बार शुरू किया गया। पूछ लेगा कब शुरू किया गया है, तो ये 2023 के अंदर पहली बार सबसे पहले कब मिला है, मिला मिलता कब है, 8 मार्च को मिला मिलता है दोस्तों। और मिला किसको सबसे पहली बार जब शुरू किया गया है, तो जींद से संबंध रखती है मंजू। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर प्रदेश सरकार ने पहली बार हरियाणा से सुषमा स्वराज पुरस्कार पुरस्कार देने की घोषणा की। प्रदेश भर से जींद की मंजू डिगाना नाम है दोस्तों, मंजू डिगाना के नाम का चयन किया गया। मुख्यमंत्री 10 मार्च को करनाल में आयोजित कार्यक्रम में उन्हें सम्मानित करेंगे। तो 10 मार्च को यह करनाल में जो सीएम खट्टर का कार्यक्रम है उन्हें यहाँ पे सम्मानित किया जाएगा इस पुरस्कार से। अमर उजाला ने तीन मार्च के अंक में मंजू डिगाना को इस पुरस्कार के लिए प्रमुख दावेदार जताया था। अब प्रदेश सरकार ने भी इस पर मोहर लगा दी है। मंजू डिगाना राष्ट्रीय युवा पुरस्कार से सम्मानित हो चुकी हैं और वह स्वयं अठारह बार रक्तदान कर चुकी हैं और साठ से अधिक रक्तदान शिविर इन्होंने लगवाए हैं। मंजू को आठ बार जिला प्रशासन 26 जनवरी और 15 अगस्त पर सम्मानित कर चुका है। मंजू को 2004 की 2004 में गांव डिगाना निवासी सुभाष डिगाना से शादी हुई थी, इसलिए इनके नाम के पीछे लगता है दोस्तों गांव का नाम डिगाना, मंजू डिगाना। खुद सिलाई कढ़ाई और ब्यूटी पार्लर में दक्ष हैं और प्रशिक्षण देकर उन्होंने चार सौ से अधिक युवतियों को जो है ना यानी इस कार्य में स्वावलंबी बनाया है दोस्तों, ब्यूटी पार्लर वगैरह में और सिलाई कढ़ाई के अंदर। 2012 में उन्हें राज्य युवा पुरस्कार और दो हज़ार चौदह में राष्ट्रीय युवा पुरस्कार भी मिला था। कोरोना काल में उन्होंने चार हज़ार जो है ना मास्क बनाकर बांटे थे दोस्तों, तो ये भी आपके इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनती है। तो मंजू डिगाना को पहली बार जो पहला पुरस्कार हरियाणा सरकार ने जो शुरू किया है, अपनी विदेश मंत्री हुआ करती दोस्तों सुषमा स्वराज, जिनकी मृत्यु हो चुकी है। आठ मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है इसके अवसर पर। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।